Hey everybody, welcome back to TheLaymanWay. And uh, चलिए आज का lecture स्टार्ट करते हैं डेली MCQs का, जहाँ पे हम current affairs एंड एक स्टैटिक टॉपिक को लेके उस पर पाँच पाँच MCQs डिस्कस करते हैं। So if you are new to the channel, do not forget to like, share, subscribe and also recommend our lecture to your friends. तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं और आज हम दो टॉपिक्स डिस्कस करेंगे, that is Modernhistory and current affairs, है ना, उन दोनों के क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। और इससे पहले प्लीज़ अगर नहीं देखा है current affairs का lecture पहले देख के तभी इन current affairs के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना, नहीं तो बनेंगे नहीं, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। Consider the following statements regarding Samudrayaan mission, है ना। तो समुद्रयान मिशन के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स दी हैं, उसके लिए हमें हमको बताना है कौन सा सही है। तो पहला क्या बोल रहा है, it is India's first unique manned ocean mission that aims to send man men into deep sea in a submersible vehicle for deep ocean exploration and mining of rare minerals, है ना। अगर मान लो आपको नहीं पता है तो भी ये स्टेटमेंट सही लग रहा है। क्यों? क्योंकि समुद्रयान मतलब ओशियन में हम कोई शिप भेजेंगे, है ना। ऐसे ही मैंने आपको पढ़ाया था कि ओशियन में कोई शिप भेजेंगे, है ना, उसका ही मैन मिशन होगा। तो पहला स्टेटमेंट यही बोल रहा है, तो इसका मतलब सही है ये स्टेटमेंट, है ना। वहाँ पे रेयर मिनरल्स की माइनिंग करेंगे, है ना। दूसरा क्या बोल रहा है, it is launched by ministry of science and technology. तो देखो जो भी ऐसे ओशियन वाले होते हैं ना, ओशियन और मीटरोलॉजी वाले जितने भी इनिशिएटिव्स होते हैं, वो कभी भी साइंस और कभी भी तो नहीं, मतलब जनरली साइंस और टेक्नोलॉजी वाला नहीं करता है। कौन करता है? मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज। उसके लिए हमारे पास है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज, तो वो करती है, है ना। साइंस एंड टेक्नोलॉजी नहीं करती है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज करती है। जितनी भी अर्थ से रिलेटेड चीज़ें होती है ना, तो वो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज करती है, ठीक है। तो सेकंड हो गया गलत, सेकंड हम गलत कर देते हैं। तो ये गया, ये गया, बचा सी और डी। तो वन तो सही है, हमको पता है। थर्ड देख लेते हैं। It will send three persons in a manned submersible vehicles to a depth of six thousand meters in a in, uh, into the sea for deep underwater studies. तो ये भी सही है, डीप ओशन मिशन नाम ही इसीलिए है ना, इसको हम डीप ओशन मिशन भी बोलते हैं ना, तो इसीलिए ही है ये कि डीप वाटर में जाके उसकी स्टडी करेंगे, है ना। और 6000 इसमें जो सबमर्सिबल व्हीकल है उसका क्या नाम है, मत्स्य 6000, है ना। तो वो 6000 फीट तक नीचे जाएगा और इसका आउटले कितना है, 6000 करोड़ का, है ना। तो ये हो जाएगा सही आंसर, क्या हो जाएगा, सी, है ना। ये समझाया हुआ current affairs में, देख लेना एक बार। आगे बढ़ते हैं। Consider the following statements regarding prompt corrective action framework. तो पीसीए के बारे में हमने बात किया था। पहला क्या ऑप्शन बोल रहा है, it is a measure of the RBI by which it takes steps to supervise and check the financial health of banks so as to initiate and implement remedial measures in a timely manner if needed, है ना। तो क्या होता है पीसीए फ्रेमवर्क, उसमें यही होता है ना कि आरबीआई जो है वो एसेट क्वालिटी को मैनेज करता है, बैंक्स की फाइनेंशियल हेल्थ को देखता है, यही तो था, है ना। तो ये सही है। दूसरा क्या बोल रहा है, capital asset quality leverage will be the key areas for monitoring in the revised framework. तो हमने देखा था कि ये तीन जो एरिया पे इस पे फोकस होगा सी आर ए आर के थ्रू, है ना। बासल थ्री नॉर्म्स हम देखेंगे कि बासल थ्री नॉर्म्स फॉलो हो रहे हैं कि नहीं, एन पी ए कितना है, ये सब हम देखेंगे। एसेट क्वालिटी को हम कैसे रिव्यू करेंगे एन पी ए के थ्रू, है ना। और लेवरेज कैसे देखेंगे हम, लेवरेज रेशियो के थ्रू, है ना। ये हमने बताया था आपको, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, है ना, आंसर हो जाएगा सी। आगे बढ़ते हैं, क्या बोल रही है, mark the correct statements regarding financial health of banks, ठीक है। फाइनेंशियल हेल्थ बतानी है हमको। पहला ऑप्शन क्या बोल रहा है, banks with higher capital adequacy ratio have a better financial health. दूसरा क्या बोल रहा है, banks with lower leverage ratio are considered to be financial healthy, financially healthy. तो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो क्या होता है, सी आर ए आर क्या होता है, कैपिटल जो होती है, है ना, जिसमें टीयर वन और टीयर टू कैपिटल आती है, divided by risk weighted assets, है ना। तो इसका मीनिंग क्या होता है कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो का, कि बैंक के पास कितना कैपिटल साइड में पड़ा हुआ है टू कवर द लॉसेस, है ना, यही मीनिंग होता है कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो का। अगर ये हाई होगा तो इसका मतलब क्या है, बैंक के पास कैपिटल ज़्यादा पड़ा है, इसका मतलब फाइनेंशियली हेल्दी है वो, है ना। तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा कि हायर कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो होना चाहिए। दूसरा क्या है, लोअर लेवरेज रेशियो की बात की गई है, है ना। तो ये लेवरेज रेशियो है ये, है ना, राशन नहीं है, रेशियो है ये। लेवरेज रेशियो क्या होता है, हम मैंने आपको बताया था आज ही के लेक्चर में कि लेवरेज रेशियो क्या होता है। टीयर वन कैपिटल हम लेते हैं, है ना, जो कि रेडिली वो टीयर वन कैपिटल वो होती है जो कैप स्टॉक्स वगैरह शेयर्स में या फिर ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स में इन्वेस्टेड होता है पैसा जिस जो जिसको हम कैश में रेडिली कन्वर्ट कर सकते हैं, that divided by total assets of the bank, है ना, यही होता था। तो हमने ये देखा था कि इसका भी मकसद वही होता है कि कितना कैपिटल आपका साइड में है कोई लॉस को कवर करने के लिए, सिमिलर मोटिव होता है दोनों का। तो ये भी हाई होना चाहिए फाइनेंशियल फाइनेंशियली हेल्दी होने के लिए बैंक को, है ना। तो ये इसमें तो लोअर लिखा है तो ये तो गलत हो जाएगा, तो टू गलत हो गया, तो आंसर क्या हो गया, वन, है ना, ए हो गया इसका ऑप्शन, है ना, समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, consider the following statements regarding technical textiles mission. तो पहला क्या बोल रहा है, the mission will aim at at taking domestic market size to forty billion dollars from forty billion dollars to fifty billion dollars by two thousand twenty four. तो ये सही है, पचास बिलियन डॉलर की करनी है हमको इकॉन डोमेस्टिक मार्केट टेक्निकल टेक्सटाइल्स की। दूसरा क्या बोल रहा है, technical textiles are special purpose textiles design for non aesthetic purposes, है ना। तो हमने देखा था, समझाया भी था एनिमेशन के थ्रू कि कौन से टेक्सटाइल होते हैं जो फैशन के लिए नहीं होते हैं, वो अपनी टेक्निकल प्रॉपर्टीज़ के लिए फेमस होते हैं ना। तो ये भी सही है, ये भी सही है। तीसरा क्या है, it will focus on increasing export of technical textiles to twenty thousand crore by twenty one twenty two and ensure ten percent average growth every year till the mission ends. तो ये भी सही है, हमने देखा था, है ना, ये भी स्टेटमेंट है, वन ऑफ द स्टेटमेंट. तो आंसर क्या हो जाएगा, डी, है ना, नॉर्मल स्टेटमेंट्स हैं।
आगे बढ़ते हैं। With reference to fly ash produced by the power plants using coal as a fuel, which of the following statements is are correct? तो फ्लाई ऐश के बारे में हमने बात करी थी, है ना, उसके बारे में स्टेटमेंट्स दिए हैं। Fly ash can be used in the production of bricks for building construction. तो हमने देखा था कि फ्लाई ऐश जो है वो ब्रिक्स की कन-, अ, में यूज़ होता है, क्योंकि फ्लाई ऐश जब लाइम के साथ रिएक्ट करता है तो ये एक सीमेंट टाइप का प्रोडक्ट बना देता है, है ना, ये देखा था हमने। दूसरा क्या बोल रहा है, fly ash can be used as a replacement for the Portland cement concrete. ये भी देखा था हमने, कॉन्क्रीट बनाने में यूज़ होता है ना। तीसरा क्या है, fly ash is made up of silicon dioxide and calcium dio-, calcium oxide only and does not contain any toxic elements. तो ये तो गलत है, फ्लाई ऐश है ही एनवायरनमेंट के लिए ख़राब, हमने यही देखा था। Fly ash is a, fly ash is toxic for environment, ये तो हमने देखा था। तो इसमें कुछ ना कुछ तो टॉक्सिक हो गई, तो एनी टॉक्सिक तो वैसे ही गलत हो गया, और फिर ये ओनली आ गया जो कि एक एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, तो ये गलत हो गया, है ना। थर्ड गलत हो जाता है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये गया, टू सही है, वन भी सही है, ए हो जाएगा ऑप्शन, है ना। And by the way this is a UPSC question, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। O smart scheme recently seen in news is related to, in news relates to. O smart scheme के बारे में हमने बात किया था, ये किस किन चीज़ों से रिलेटेड है, इन चार में से एक पॉइंट बताना है। Providing smart banking solution under ease framework, अच्छा। दूसरा क्या है, providing infrastructure support for smart cities in India, okay. तीसरा क्या है, providing forecast and services based on the continuous observation of oceans, okay. और चौथा क्या है, training rural youth in digital technology to increase their employability. तो हमने देखा था कि यहाँ पे ओ किस, ओ का मतलब क्या है, ओशियन, है ना। ओशियन में हम फोरकास्ट वगैरह और मॉनिटरिंग करेंगे और उसकी ऑब्जर्वेशंस बताएंगे, इसके लिए था ओ वॉज फॉर ओशियन, है ना। तो इसका आंसर है थ्री, ठीक है। स्मार्ट वर्ड यहाँ देख के और यहाँ यहाँ स्मार्ट देख के ना कंफ्यूज मत हो जाना, क्योंकि ये इसीलिए डाला है ताकि कंफ्यूज हो, है ना, बट कंफ्यूज नहीं होना है, है ना। आगे बढ़ते हैं, अब Modern History के कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि consider the following statement regarding charter act of 1813। पहला ऑप्शन क्या बोल रहा है, it ended the trade monopoly of East India Company in India except for trade in tea and trade with China. अच्छा, दूसरा क्या बोल रहा है, it asserted the sovereignty of the British crown over the Indian territories held by the company. Okay, the revenues of India were now controlled by the British Parliament. तो देखो, revenues of India were now controlled by British Parliament.
तो अभी तो नहीं हुआ था 1813 में, तो ये नहीं हुआ था। 1813 के प्रोविजंस क्या थे? इसमें एजुकेशन के लिए 1 लाख you know side में रखा गया था, है ना। उसके बाद मोनोपोली एंड हुई थी, है ना, बट टी और उसमें उन्होंने अगले 20 साल तक अलाउ कर दिया था, है ना, याद हो तो। But revenue was not controlled by British parliament, है ना, अभी कंट्रोल नहीं था, बस रेगुलेट कर रहे थे वो लोग। पिट्स इंडिया एक्ट में भी उन्होंने बस रिपोर्ट करने के लिए बोला था, है ना, रेगुलेट नहीं कर रहे थे। तो थर्ड गलत हो जाता है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए ओनली, है ना। थर्ड गलत हो गया तो क्या हो जाएगा? ये गया, आंसर क्या होगा? ए ओनली, है ना। आगे बढ़ते हैं। With reference to land reforms in independent India, which one of the following statements is are correct? ठीक है, the ceiling laws were aimed at family holdings and not individual holdings. दूसरा क्या है? The major aim of the land reforms was providing agriculture land to all the landless. तीसरा क्या है? It resulted in cultivation of cash crops as a predominant form of cultivation. और चौथा क्या है? Land reforms permitted no exemption to the ceiling limits. अच्छा, तो लैंड रिफॉर्म्स के बारे में बताना है हमको, ठीक है। लैंड रिफॉर्म्स क्यों किए गए थे? लैंड रिफॉर्म्स में क्या हुआ था कि हमने जो जिनके पास भी ऐसे बड़ी बड़ी लैंड थी, है ना, उनको हमने बोला था कि आप एक पर्टिकुलर सीलिंग लिमिट है उससे ज़्यादा आप नहीं रख सकते, है ना। यही था लैंड रिफॉर्म में, ताकि लैंड जो है वो रीडिस्ट्रीब्यूट हो पाए, है ना, यही मकसद था। अब इसमें बोल रहा है कि it was aimed at family holdings and not individual holdings, तो ये तो गलत है। मान लो किसी इंडिविजुअल के पास बहुत बड़ी लैंड है तो उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, है ना। जनरली ऐसा तो होता नहीं था, है ना, इंडिविजुअल के नाम पे ही प्रॉपर्टी रहती थी, तो ये तो गलत है। दूसरा क्या है? The major aim of land reforms was providing agriculture land to the landless, ये हो सकता है, this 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 a good option to be correct, है ना, क्योंकि इसका मकसद यही था कि जो लैंड है उसको हम रीडिस्ट्रीब्यूट करें। सी का क्या बोल रहा है? It resulted in cultivation of cash crops, तो ये तो गलत है। कैश क्रॉप्स का कैसे कल्टीवेशन बढ़ जाएगा लैंड रिफॉर्म्स आने से, है ना। मतलब लैंड हमने डिवाइड करी है तो कैश क्रॉप्स क्यों हम उगाएंगे? कैश क्रॉप्स को कब हुआ? नाइनटीन सिक्सटीज़ में जब वो ग्रीन रिवॉल्यूशन आया तब हुआ था, है ना, तो ये भी गलत है। डी ऑप्शन क्या है? Land reforms permitted no exemptions to the ceiling limit, तो कुछ कुछ एग्जेम्पशन तो होंगे ही हमेशा, ऐसा तो नहीं हो सकता कि कोई एग्जेम्पशन ही ना हो सीलिंग लिमिट पे, है ना। सीलिंग लिमिट मतलब कितना मैक्सिमम आप होल्ड कर सकते हो उस पर, है ना, तो कुछ एग्जेम्पशन तो होगा ही, कोई पर्टिकुलर सेक्शन को शायद ज़्यादा सीलिंग लिमिट दी गई हो, है ना, तो इस टाइप से तो कुछ हो गई एक्सेप्शन, तो डी भी गलत है। आंसर क्या हो गया? बी, क्योंकि बी थोड़ा अच्छा लग रहा है ऑप्शन, अच्छा इन द सेंस कि इसका मकसद भी यही था कि हम रीडिस्ट्रीब्यूट करें लैंड, और अगर मेरे को बी और डी में चूज़ करना होगा तो हमेशा मैं बी ही चूज़ करूँगा, है ना। आगे बढ़ते हैं। With reference to Swadeshi movement consider the following statements. तो पहला ऑप्शन क्या बोल रहा है? It contributed to the revival of the indigenous artisans, crafts and industries. Okay, स्वदेशी मूवमेंट क्या था कि भाई हम बाहर के जो गुड्स आ रहे हैं उसको हम बॉयकॉट करेंगे, है ना, यही तो था, बॉयकॉट करेंगे, बाहर के गुड्स को बॉयकॉट करोगे तो इंडिया के इंडिजीनियसली जो इंडिया वाले प्रोडक्ट्स हैं उनको यूज़ करोगे, तो इसका मतलब जो इंडिजीनियस आर्टिशंस और इंडस्ट्रीज़ हैं उसका रिवाइवल होगा, है ना। तो पहला सही है। दूसरा क्या है, National Council of Education was established as a part of Swadeshi movement, तो ये भी सही है, एजुकेशन को प्रमोट किया था उस समय स्वदेशी मूवमेंट के टाइम और National Council of Education form हुआ था। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी, है ना। आगे बढ़ते हैं, कंसिडर द फॉलोइंग पेयर्स। पहला है All India Anti Untouchability League, दूसरा है ऑल इंडिया किसान सभा, तीसरा है Self Respect Movement. Which of the following pairs is are correctly matched. तो देखो सिंपल है ये, सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट हम कितनी बार पढ़ते हैं, ईवी रामास्वामी नायकर, पेरियार, इनको बोलते हैं ना पेरियार रामास्वामी नायकर, तो ये तो सही है। थर्ड अगर सही है तो देखो सी सी या डी में से कोई एक ऑप्शन है, हमको क्या देखना है, पहला All India Anti Untouchability League, जिसको हरिजन कुछ करके बोलते थे ना, हरिजन लीग करके बोलते थे, हरिजन सेवक संघ, हरिजन सेवक संघ बोलते थे शायद, है ना। तो ये किसका था, महात्मा गांधी का ही था, है ना, हरिजन नाम से ही पता चल रहा है महात्मा गांधी का ही था। तो आंसर क्या आ जाएगा, डी, है ना, हो गया। So thank you so much guys, I hope lecture पसंद आया होगा, and if you did please like share subscribe, and for more such lectures you can log on to W W W dot the layman way dot com. Please leave us a review, the link is in the description, and explore our YouTube. So thank you so much. अगले lecture में मिलते हैं, आज का शॉर्ट्स आ जाएगा उसको भी देख लीजिएगा। कल अगले lecture में मिलते हैं नवंबर के। Thank you so much, bye bye and take care.